Friends, हम यूनिट वन पढ़ रहे हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग। बेटा इसमें छोटे छोटे से तीन चार टॉपिक्स रह गए हैं, ये पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं दोबारा एक बार पूरा चैप्टर आपको रिवाइज़ करा दूँगी। आज हम पढ़ेंगे बेटा verification, validate validation, identification and correction of error and trace table. सबसे पहले हम अपना टॉपिक देखते हैं, what is verification. Verification क्या होता है? अगर वेरिफिकेशन का हम उर्दू में मीनिंग देखें तो वेरिफिकेशन क्या होता है? तस्दीक करना। Verification means to test if a solution is actually solving the same problem for which it it was design. Basically verification में हम ये देखते हैं, अब हमारे पास सोल्यूशन बन गया तो हम वेरिफिकेशन में बेसिकली ये देखते हैं कि हमारा जिस प्रॉब्लम के लिए, जिस मसले की वजह से हमने ये सिस्टम डेवलप किया या नया सिस्टम नया सिस्टम डेवलप किया या ऑलरेडी मौजूद सिस्टम में अपडेशन की, तो क्या वो प्रॉब्लम सॉल्व हुई है कि नहीं हुई। फॉर एग्जांपल बेटा, मैंने आपको कहा था कि हम लोग हम कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल रहे हैं, ठीक है। तो हम बेटा हम सबसे पहले इसमें देखेंगे that if you are asked to give a solution for calculating compound interest, then verification means to know that it is giving result for compound interest, not the plain interest. यानी कि वो कंपाउंड इंटरेस्ट का रिजल्ट आपको दे रहा है, प्लेन इंटरेस्ट का नहीं दे रहा। फॉर एग्जांपल बेटे, वेरिफिकेशन क्या होती है? अगर आपने बेसिक कैलकुलेटर बनाया, मैंने कहा बेसिक कैलकुलेटर बनाना है, तो उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट जो फंक्शनल रिक्वायरमेंट थी यूज़र की, वो ये था plus minus multiply and divide हो। तो बेसिकली वेरिफिकेशन में हम ये देखेंगे कि आया हमारा जो कैलकुलेटर बन के हमारे पास आया है उसकी तमाम रिक्वायरमेंट वो कंप्लीट हो रही है, यानी प्लस भी हो रहा है, माइनस भी हो रहा है, मल्टीप्लाई भी हो रहा है, डिवाइड भी हो रहा है। समझ आ गई? Now what is validation? Validation means to test whether the solution is correct or not. Validation में हम ये देखते हैं कि जो सिस्टम डेवलप हो गया है वो सही भी काम कर रहा है, मतलब कि हमने पहले वेरिफिकेशन में ये देखा कि वो काम जो हमने कहा था वो हो रहा है कि नहीं हो रहा, और वैलिडेशन में हमने ये देखा है कि वो काम तो हो रहा है लेकिन क्या वो काम ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने पीछे एग्जाम्पल दी कि आपने बेसिक कैलकुलेटर बनाना है, तो हमने वेरिफिकेशन में ये देखा कि plus minus multiply and divide चारों काम हो रहे हैं। नेक्स्ट वैलिडेशन के स्टेप में हम देखेंगे कि क्या वो दो नंबर को सही प्लस कर रहा है कि नहीं कर रहा, माइनस सही कर रहा है कि नहीं कर रहा, मल्टीप्लाई सही कर रहा है कि नहीं कर रहा, और डिवाइड सही कर रहा है कि नहीं कर रहा। आपकी बुक में जो एग्जांपल है कि कंपाउंड इंटरेस्ट हमने निकालना है, तो वेरिफिकेशन में हमने ये किया कि वो कंपाउंड इंटरेस्ट निकाले, ना कि प्लेन इंटरेस्ट। अब हम ये देखेंगे कि वैलिडेशन में वो ये कर रहा है कि कि आया वो जो इंटरेस्ट निकाल के हमें दे रहा है उसकी वैल्यू भी ठीक आ रही है कि नहीं आ रही। For example, if you are asked to give a solution for calculating compound interest, आपने कंपाउंड इंटरेस्ट निकाला है, validation means to know whether it is finding correct compound interest or no. Validation क्या कहती है? वैलिडेशन ये कहती है कि आपका ने जो भी कंपाउंड इंटरेस्ट निकाला है उसकी वैल्यू सही भी आ रही है कि नहीं आ रही। If a solution is verified then it is validated with the help of test data. अगर सोल्यूशन वेरीफाई हुआ हुआ है, मतलब कि वो आपकी तमाम फंक्शनल रिक्वायरमेंट को वो फुलफिल कर रहा है, तो उसके बाद उसको वैलिडेट करना बहुत आसान हो जाता है। और किसके थ्रू हम करते हैं? टेस्ट डाटा के थ्रू करते हैं। और टेस्ट डाटा के पांच मेथड हमने पढ़े थे, Valid test data, invalid test data, wrong data format, boundary value testing and absent data. Okay जी, हम कुछ और एग्जांपल्स आपकी जो बुक में दी हुई है वो पढ़ लेते हैं वेरिफिकेशन एंड वैलिडेशन की। फॉर एग्जांपल आपने एक पिज़्ज़ा ऑर्डर करना है, ठीक है, और आपने चिकन पिज़्ज़ा ऑर्डर करना है और आप ये कहते हैं कि आपकी रिक्वायरमेंट ये है कि वो लेस स्पाइसी हो और उसका टेस्ट भी गुड हो। तो सबसे पहले जब आपके पास पिज़्ज़ा आएगा तो आप ये देखेंगे कि आया वो चिकन पिज़्ज़ा है, वो चिकन पिज़्ज़ा है, that's mean that is verification. आपने वेरीफाई कर लिया कि आपने चिकन पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था, आपको चिकन पिज़्ज़ा मिल गया। नेक्स्ट स्टेप में जब आप पिज़्ज़ा खाएंगे तो आप ये देखेंगे कि आपकी और और क्या रिक्वायरमेंट थी, लेस स्पाइसी होना चाहिए और उसका टेस्ट गुड होना चाहिए। आपने जब वो चेक किया, आपने वो खाया तो आपने देखा कि वो लेस स्पाइसी है और उसका टेस्ट गुड है। तो ये सेकंड काम आपने क्या किया है, वैलिडेशन की है। वेरिफिकेशन में आपने चेक किया कि आया जो सा पिज़्ज़ा आपने ऑर्डर किया था चिकन पिज़्ज़ा था तो वही पिज़्ज़ा आपके पास आया, और वैलिडेशन में आपने चेक किया कि आपकी उस पिज़्ज़ा के ऊपर कौन सी रिक्वायरमेंट थी कि वो पिज़्ज़ा लेस स्पाइसी होना चाहिए और उसका टेस्ट गुड होना चाहिए, that is validation. ये मैं पढ़ देती हूँ। Let us assume that you go to a pizza shop and order chicken pizza. You state your requirement that it should be less spicy. You also accept accept that it would be taste good, उसका टेस्ट भी गुड हो। When a pizza arrive you can observe that it is a chicken pizza. वो chicken pizza, this is the verification. Now you eat the pizza, you can check whether it is less spicy or not, it's taste good or not. This is called validation. कि आपने ये चेक किया जब पिज़्ज़ा आपने मतलब आपने पहले देख लिया कि वो आपने अपनी तरफ से तसल्ली कर ली कि वो चिकन पिज़्ज़ा, उसके बाद जब आपने टेस्ट किया तो आपने ये देखा कि वो लेस स्पाइसी है कि नहीं और उसका टेस्ट गुड है कि नहीं, that is validation. एक और एग्जांपल है बेटे कि अगर आपकी टीचर ने आपको एल्गोरिदम दिया है कि आपने स्टूडेंट्स की लिस्ट बनानी है और वो असेंडिंग ऑर्डर में होनी चाहिए, आपने उसके लिए एक एल्गो लिखा, एल्गो लिखने के बाद आपने टीचर को सबमिट करा दिया। अब टीचर ने क्या देखा, टीचर ने सबसे पहले उस एल्गो में वैल्यूज़ इनपुट दी और उसने देखा कि आया लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स के नाम डिस्प्ले हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। उसने पहले काम में क्या किया कि सिर्फ नाम डिस्प्ले होने चाहिए, यानी कि ये नहीं होना चाहिए कि नाम की जगह कोई येस आ रहा है नो आ रहा है, नहीं। उसने क्या कहा कि list of number, sorry list of numbers, कि बच्चों के नंबर जो है उनकी लिस्ट डिस्प्ले हो रही है कि नहीं हो रही। तो जब उसने ये चेक कर लिया कि नंबर जो बच्चों के नंबर है वो लिस्ट ऑफ नंबर, यानी कि जो स्टूडेंट्स के नंबर है उनकी लिस्ट आपके पास आ रही है, that is verification. Second point में उसने ये देखा कि आया जो लिस्ट है वो मैंने क्या कहा था असेंडिंग ऑर्डर में होनी चाहिए, तो क्या वो असेंडिंग ऑर्डर में है कि नहीं है। तो ये जो दूसरा काम है कि वो असेंडिंग ऑर्डर में है कि नहीं है, वो क्या है, validation. Example two, let us assume that you are asked to write an algorithm. आपको एक एल्गोरिदम लिखना है, टू टेक एज इनपुट, आपने इनपुट लेनी है लिस्ट ऑफ नंबर नंबर्स की, ठीक है। The algorithm should display the list arrange in ascending order, और लिस्ट किस में होनी चाहिए, असेंडिंग ऑर्डर होनी चाहिए। असेंडिंग ऑर्डर क्या होता है, आप क्या करते हैं छोटे से बड़ी की तरफ जाते हैं। If your algorithm display a list of number, आपको एक लिस्ट ऑफ नंबर देता है, then it is verify, कि वो ये देखता है कि लिस्ट ऑफ नंबर्स आ रही है, ये हो गया verification. If the list is in ascending order and no element is missing, अगर लिस्ट में लिस्ट असेंडिंग ऑर्डर में और कोई भी एलिमेंट मिस नहीं हुआ तो that is known as validation.
तो हम कहते हैं सोल्यूशन वैलिडेट हुआ। Identification and correction of error, दो वर्ड्स हैं बेटा, identification and second word correction. Identify क्या होता है, अगर हम उर्दू में इसका मतलब लें शनाख्त करना या पहचानना, और करेक्शन किसी चीज़ को दुरुस्त करना। और एरर क्या होता है, मैंने आपको बताया कि कंप्यूटर में जो भी मिस्टेक्स हम करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, एरर्स कहते हैं। If an algorithm is failed during verification, अगर आपका एक एल्गो वेरिफिकेशन के दौरान फेल हो गया, then it is important to identify the root cause of failure. तो हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हम जानें कि इसकी वजह क्या थी, बुनियादी वजह क्या हुई कि हमारा एल्गो जो है वो फेल हो गया, ठीक है। एंड सम टाइम the error, तो उसकी हमें वजह, और फिर हमने उस जो हमारी जो भी वजह आई है उसके हमने देखना है कि किस वजह से एरर आया और फिर हमने उसको करेक्ट भी करना है। और सम टाइम आप कहते हैं कि ये एरर क्या होता है, लॉजिकल होता है। अब एरर बेटे मैंने आपको पहले भी बताया, एरर तीन तरह के होते हैं। आपके पास सिंटैक्स एरर होता है, लॉजिकल एरर होता है एंड रन टाइम एरर होता है। सिंटैक्स एरर वो होता है प्री डिफाइन, जो यूज़र ने pre defined set of rules बताए हैं, अगर उसके मुताबिक आप प्रोग्रामिंग नहीं करते हैं तो क्या होते हैं दैट, अगर आप उसके मुताबिक नहीं करते तो जो आपको कंपाइलर एरर देता है that is known as syntax error. Logical error क्या होते हैं बेटा, जो मिस्टेक्स हम सोर्स कोड में करते हैं। सोर्स कोड क्या होता है, जि, जिस लैंग्वेज में हम कोडिंग करते हैं, जब जो हम कोडिंग कर रहे होते हैं that is known as source code. तो उस सोर्स कोड में जो हम गलतियां करते हैं that is known as logical error. सबसे कॉमन एग्जांपल है लॉजिकल एरर की, आपने प्लस करना था लेकिन आपने मल्टीप्लाई का फार्मूला लगा दिया, तो जब कंपाइलर उसको कंपाइल करेगा तो वो उसमें कोई एरर नहीं निकालेगा क्योंकि आपने तो फार्मूला खुद गलत लगाया है ना। और जब आपके पास आउटपुट आएगी तो आप देखेंगे आपका रिजल्ट ही ठीक नहीं आ रहा। समझ आ गई? It mean that solution is working but not giving the required result. इसका मतलब है कि सोल्यूशन काम कर रहा है लेकिन जो रिजल्ट आपको रिक्वायर्ड रिजल्ट है उसके मुताबिक नहीं दे रहा। फॉर एग्जांपल लॉजिकल एरर में आपने कहा था दो नंबर्स ने उनको प्लस कर दें, थ्री प्लस टू फाइव होता है, आपने ए प्लस बी की जगह फार्मूला लगा दिया ए मल्टीप्लाई बी का, तो वो रन वो जब कंपाइल होगा कोई एरर नहीं आएगा। जब रिजल्ट आएगा तो आप देखेंगे आपने इनपुट किया है थ्री, दो वैल्यूज इनपुट किए हैं थ्री और टू, और आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, जबकि आपके पास आंसर तो फाइव आना चाहिए था। तो क्या गलती हुई, आपने लॉजिकल एरर था, आपने लॉजिक ही गलत लगाई, आपने फार्मूला ही गलत लगाया। ओके जी, फॉर एग्जांपल आपने स्टूडेंट्स लेने स्कूल में वॉलीबॉल टीम बनानी है, ठीक है, और आपने कहा है कि आपकी जो हाइट होनी चाहिए स्टूडेंट्स की वो वन फोर्टी फोर और वन सिक्सटी फोर के दरमियान होनी चाहिए, फोर वन फोर्टी फोर और वन सिक्सटी फोर भी इंक्लूड होना चाहिए, ठीक है। इसके लिए आपने एक एल्गो बनाया बेटा, स्टेप वन में आपने स्टार्ट किया है, स्टेप टू में सेट काउंट is zero, यानी कि काउंट में कौन सी वैल्यू चली जाएगी, ज़ीरो। और ये हमने किस लिए लगाया, ताकि हमारे पास जो भी count is equal to zero से हमने स्टार्ट किया है, और जब हमारे पास जो भी वैल्यू यूज़र इनपुट करेगा उसको जब चेक करेंगे वो वन फोर्टी फोर और one sixty six one sixty four के दरमियान है, तो क्या हो जाएगा, काउंट में एक इंक्रीमेंट होता जाएगा, ठीक है।
Set all underscore heights, all underscore height जो है किसी वेरिएबल का नाम है। टू आपने रैंडम वैल्यूज ले ली हैं one fifty four, one forty, one fifty five, one sixty four, one forty four, one sixty six, one sixty और वन फोर्टी थ्री। बेटा याद रखिएगा वॉलीबॉल की टीम में छः लोग होते हैं, ठीक है। For each height in the list all underscore height, आपकी हर हाइट में क्या चला जाएगा, वो जो लिस्ट ऑफ आपने इनपुट दी है, जो आपने ये रैंडम इनपुट्स दिए हैं, ये आपकी वैल्यूज चली जाएंगी। If height greater than one forty four, अगर हाइट वन फोर्टी फोर से ग्रेटर है and height less than and equal to one sixty four, और वन सिक्सटी फोर से लेस है या उसके इक्वल है, तो क्या करो, काउंट में एक प्लस कर दो, ठीक है, और आउटपुट क्या दे दो, काउंट, और स्टॉप कर देगा एंड। फॉर एग्जाम्पल इसको मैं रन करके दिखाऊँ तो बेटा स्टार्ट होगा, काउंट में पहले जीरो आएगी, set height to one fifty four, one fifty four पे जाएगा, स्टेप फोर में आएगा फॉर ईच हाइट, हाइट में क्या चल जाएगा one fifty four, one fifty four greater than one forty four, condition true है तो काउंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। इसी तरह आउटपुट आएगा काउंट और एंड हो जाएगा। इसी तरह वन फोर्टी में जब चेक करेगा, वन फोर्टी में बेटा ये कंडीशन जो स्टेप फाइव है ये फॉल्स होगा, वन फोर्टी फोर ग्रेटर नहीं है वन फोर्टी फोर से और ना ही less than and equal to one sixty four है, तो क्या हो जाएगा बेटे आपके पास ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और काउंट में इंक्रीमेंट नहीं होगा। अच्छा जी, वो कहता है कि ये एल्गोरिदम काम तो करेगा, लेकिन बेटा हमने क्या कहा था कि आपके पास क्या होना चाहिए कि between one forty four and one sixty four भी होनी चाहिए, तो वन फोर्टी फोर और वन सिक्सटी फोर होनी चाहिए और वन फोर्टी फोर और वन सिक्सटी फोर को भी ऐड होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे आपने स्टेप फाइव में ये गलती कर रहे हैं कि आप greater than one forty four कर रहे हैं। जब आप ये एक दो तीन चार पाँच, पाँचवें नंबर पे आपने इनपुट दिया है वन फोर्टी फोर, तो जब आप ये इनपुट देंगे तो बेटा आपने देखा कि आपने कहा है वन फोर्टी फोर वाले बच्चे को ऐड होना चाहिए, लेकिन स्टेप फाइव में वन फोर्टी फोर ना तो वन फोर्टी फोर से ग्रेटर नहीं है, कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और आपके अकाउंट में इंक्रीमेंट नहीं होगा, जो कि ये गलत हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, इसके एरर को कैसे रिमूव करेंगे, यहाँ पे जो height greater than one forty four है इसके साथ ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन लगा देंगे, समझ आ गई। So the student having height one forty four centimeter will be will not be counted, वो काउंट नहीं होगी। This is the logical error, ये एक लॉजिकल एरर है। We can identify this type of error by using trace table. हम क्या करते हैं, ट्रेस टेबल बनाते हैं, ठीक है। ट्रेस टेबल क्या होता है बेटे? A trace table is a technique used to test algorithm in order to make sure that no logical error occur while algorithm is being processed. Trace table basically क्या करता है, हम इसमें ये देखते हैं कि बेटा हम के हमारे in order to make sure, हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि आपके एल्गोरिदम में कोई भी लॉजिकल एरर ना आए, इस वजह से हम एक टेबल सा क्रिएट करते हैं और इसमें क्या होता है, मल्टीपल कॉलम्स होते हैं और मल्टीपल रोज होते हैं, ठीक है। The table usually take the form of a multiple column multiple rows, each column showing the name of data. Her column में नेम ऑफ डाटा होता है और हर रो में क्या होता है, वैल्यूज ऑफ डाटा, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये वही पिछला एल्गोरिदम है, इसको देखो मैंने क्या किया, स्टेप वन कुछ नहीं हुआ। स्टेप टू में ज़ीरो, स्टेप वन में क्योंकि स्टार्ट था, स्टेप टू में हमने क्या कहा है बेटे, ये देखो सेट काउंट टू ज़ीरो, तो स्टेप टू में क्या हो गया, काउंट हो गया। स्टेप थ्री में हम ये देख लें आप लोग, हम इनपुट दे रहे हैं वैल्यूज़ को, स्टेप थ्री में हम वैल्यूज़ का इनपुट दे रहे हैं। स्टेप फाइव में क्या हुआ, आपने पहला वन फिफ्टी फोर चेक किया, वन फिफ्टी फोर चेक किया, one fifty four greater than one forty four, देख लें कंडीशन ट्रू और ये काउंट में क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, इंक्रीमेंट हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम आप वन फोर्टी दे रहे हैं, वन फोर्टी में कंडीशन फॉल्स है, काउंट वन ही रहेगा। नेक्स्ट टाइम उससे नेक्स्ट आप वन फिफ्टी फाइव दे रहे हैं, कंडीशन ट्रू है, काउंट क्या हो जाएगा, वन प्लस हो जाएगा। उसके बाद आप वन सिक्सटी फोर दे रहे हैं, कंडीशन ट्रू है, काउंट क्या हो जाएगा, एक इंक्रीमेंट हो जाएगा। वन फोर्टी फोर दे रहे हैं, ठीक है, कंडीशन फॉल्स है, आपके पास इंक्रीमेंट नहीं होगा। वन सिक्सटी सिक्स इंक्रीमेंट होगा, वन सिक्सटी पे भी इंक्रीमेंट होगा, वन फोर्टी थ्री पे भी इंक्रीमेंट होगा। Thank you class. अब मैं एक दफ़ा पूरा चैप्टर रिवाइज कर देती हूँ। हमने सबसे पढ़ा पहले पढ़ा what is a problem, problem क्या होती है, फिर हमने डिफाइन किया प्रॉब्लम को। वेल डिफाइंड प्रॉब्लम वो होती है जिसमें एम्बिग्विटी नहीं होती और ऑल कंडीशंस जो है वो क्लियर होती हैं और उनके गोल्स भी क्लियर होती हैं, ठीक है, और स्पेसिफिक होती हैं। अगर प्रॉब्लम वेल डिफाइंड नहीं थी तो हमने मेथड पढ़े थे, gain background knowledge, use guesses, draw a picture, ठीक है। उसके बाद हमने अंडरस्टैंड किया था अपनी प्रॉब्लम को और अंडरस्टैंडिंग का प्रॉब्लम ने हमने आइडेंटिफाई किए थे five W, when, where, why, who and what. Then उसके बाद आपके पास था, हमने फाइंड किया था, प्लान किया था सोल्यूशन को, और उसके लिए हमने मेथड, चार मेथड पढ़े थे, divide and conquer, guess, check and improve, act it out and prototype. Then उसके बाद हमने कैंडिडेट सोल्यूशन पढ़ा था एंड then आपके ने उसके बाद बेस्ट सोल्यूशन पढ़ा था। ये तो हो गया पहला स्टेप। सेकंड स्टेप था हमारे पास flow chart. Flow chart basically क्या होते हैं, graphical representation of something. Flow chart में हमने डिफरेंट तरह के फ्लो चार्ट की एग्जांपल्स देखी थी। सिंपल फ्लो चार्ट पढ़े थे, कंडीशनल फ्लो चार्ट पढ़े थे, वो फ्लो चार्ट जिनमें वैल्यू रिपीट हो रही होती है वो पढ़े थे। Then उसके बाद इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज पढ़े थे। ये हो गया दूसरा स्टेप। थर्ड स्टेप था हमारे पास एल्गोरिदम। एल्गोरिदम क्या होता है हमने ये पढ़ा था। बेसिकली स्टेप वाइज आपके पास जो प्रोसीजर लिखा जाता है जो कि नेटिव लैंग्वेज में लिखा जाता है उनको एल्गो कहते हैं। फिर हमने डिफरेंट एल्गोज की एग्जांपल्स पढ़ी थी। फिर हमने ये देखा था कि हमारे पास एक से ज़्यादा अगर एल्गो आ गया तो किस बेस पे हम एल्गो को सिलेक्ट करेंगे। एफिशिएंसी ऑफ एल्गो पढ़ी थी जिसमें दो मेथड थे, नंबर ऑफ स्टेप्स और लेस मेमोरी वाला, ठीक है। उसके बाद आपने एडवांटेज और डिसएडवांटेज पढ़े थे। उसके बाद आपका एल्गो वाला, फिर आपने टेस्ट डाटा पढ़ा था कि आपका सोल्यूशन अगर बन गया तो उसको यूज़र या कस्टमर को देने से पहले हम उसको टेस्ट कर लेते हैं। टेस्ट डाटा में हमने पांच तरह का डाटा पढ़ा था। टेस्टिंग पढ़ी थी, वैलिड टेस्टिंग पढ़ी थी, यानी कि आप विद इन the range अपनी वैल्यूज़ देते हैं। इनवैलिड टेस्टिंग पढ़ी थी कि फॉर एग्जांपल यूज़र ने तीन वैल्यूज़ का इनपुट देना है और हमने एक कोई वैल्यू मिस कर दिया। उसके बाद आपने पढ़ा था बाउंड्री वैल्यू टेस्टिंग के एक्सट्रीम वैल्यूज़ हमने चेक करनी थी। उसके बाद आपने पढ़ा था wrong data format. Wrong data format में ये था कि फॉर एग्जांपल आपने फॉर एग्जांपल आपने न्यूमेरिक डाटा देना था और आपने अल्फ़ाबेटिकल डाटा दे दिया तो आपका सोल्यूशन कैसे काम करेगा। और लास्ट में हमने पढ़ा था एब्सेंट डाटा। फॉर एग्जांपल आपको यूज़र ने कहा है कि आपने वन से हंड्रेड तक वैल्यू लेनी है और आप सिक्सटी वैल्यूज़ ले रहे हैं, इससे ऊपर आप वैल्यू नहीं ले रहे, तो ये बाकी रिमेनिंग वैल्यूज़ जो आप नहीं ले रहे that is absent data. और आज हमने क्या पढ़ा है बेटा, हमने वेरिफिकेशन पढ़ी है, वैलिडेशन पढ़ी है, identification and correction of error पढ़ा है, ट्रेस टेबल पढ़ा है। ठीक है, होप सो आपको पूरा चैप्टर समझ आ गया होगा। किसी को किसी किस्म का कोई भी।